यहाँ पे लिखा हुआ है आहूजा टावर लिखा है, आप देख सकते हैं।
और यह टावर टोटल 54 फ्लोर का है, बहुत ही ऊंची टावर है, आप देख सकते हैं गाइज। और यहाँ पे 29 फ्लोर पे रहते हैं Rohit Sharma ji.
So hey guys, good morning, welcome to my new blog. ये रहा मुंबई का नज़ारा, कुछ इस तरह आप देख सकते हैं। काफ़ी ऊंची ऊंची बिल्डिंग है, आप देख सकते हैं। और भाई साहब बहुत ही शानदार नज़ारा आप देख सकते हैं।
तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? I hope कि आप सब अच्छे ही होंगे। सो गाइज अभी का सीन ऐसा है कि अभी हम आपको दिखाने वाले हैं भारतीय क्रिकेटर T20 के कप्तान rohit sharma ji का घर। तो गाइज जैसा कि आप जानते हैं कि rohit sharma ji mumbai में रहते हैं और मुंबई में वो कहाँ पर रहते हैं, उनका घर कहाँ पर है, तो इस वीडियो में आपको फुल जानकारी देने वाले हैं। सो गाइज मैं आपको बता दूं, rohit sharma ji जो T20 के कप्तान हैं वो अपनी फैमिली के साथ में यहाँ पर रहते हैं आहूजा टावर में, जो उनका घर का नाम है, और वह 29 फ्लोर पे रहते हैं। सो गाइस मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में हम आपको बहुत सी जानकारियाँ देने वाले हैं rohit sharma के बारे में और उनका घर कहाँ पर रहेगा और उनका घर का एड्रेस क्या है, फुल जानकारी देने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को करते हैं हम स्टार्ट।
आप देख पा रहे हैं अभी हम आ चुके हैं भारतीय क्रिकेटर T20 के कप्तान rohit sharma ji का घर। आप देख सकते हैं गाइस, ये रहा उनका घर, देख सकते हैं बहुत ही शानदार घर है, आप देख सकते हैं गाइज। और हम चलेंगे इसके आगे, गेट के सामने भी चलेंगे गाइज। अभी हम आपको दूर से दिखा रहे हैं। सो गाइज जैसा कि आप देख पा रहे हैं टावर पूरी तरह से तैयार हो चुकी है और आप देख सकते हैं पूरी कांच से बनी हुई यह बिल्डिंग है, आप देख सकते हैं। और चलते हैं इसके आगे और मेन गेट भी दिखाते हैं आपको, ठीक है। तो गाइज फाइनली अभी हम गेट के सामने पहुंचने वाले हैं भारतीय क्रिकेटर T20 के कप्तान rohit sharma ji के घर पे। तो गाइज आप देख सकते हैं, ये रहा मेन गेट, हम आ चुके हैं। सो गाइज जैसा कि देख पा रहे हैं ये रहा भारतीय क्रिकेटर rohit sharma ji का घर। यहाँ पे लिखा हुआ है आहूजा टावर लिखा है, आप देख सकते हैं। गाइज देख सकते हैं यहाँ पे ये फर्स्ट गेट रहेगा और यहाँ पे सेकंड गेट है। आ रहे हैं कुछ पीछे से नज़ारा इस तरह से दिखता है आहूजा टावर का, आप देख सकते हैं। ये देख सकते हैं काफ़ी ऊंची बिल्डिंग है, आप देख सकते हैं। और यहाँ का लोकेटेड आप देख सकते हैं, यहाँ का नज़ारा कुछ इस तरह है।
सो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हैं आहूजा टावर यहाँ पर लिखा हुआ है और यह टावर टोटल 54 फ्लोर का है, बहुत ही ऊंची टावर है, आप देख सकते हैं गाइज। और यहाँ पे 29 फ्लोर पे रहते हैं rohit sharma ji. तो गाइज आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आहूजा टावर दिखता है। तो गाइज चलिए जान लेते हैं भारतीय क्रिकेटर rohit sharma के बारे में। तो गाइज मैं आपको बता दूं, rohit sharma का जन्म 30 अप्रैल 1987 को महाराष्ट्र नागपुर में हुआ था। और गाइज मैं आपको बता दूं rohit sharma के माता पिता का नाम क्या है, तो मैं आपको बता दूं इनके पिताजी का नाम है गुरुनाथ शर्मा है और इनके माता का नाम है पूर्णिमा शर्मा है। गाइज मैं आपको बता दूं rohit sharma एक गरीब परिवार से हैं। उनके पिता एक ट्रांसपोर्ट फर्म के स्टोर हाउस के केयरटेकर थे। और rohit sharma की मां विशाखापट्टनम की है। वह बोरीवली मुंबई में अपने दादा दादी और चाचाओं के साथ रहा करते थे, क्योंकि उनके पिता का घर छोटा था। अपनी करियर की शुरुआत rohit sharma mumbai के विवेकानंद इंटरनेशनल स्कूल में दिनेश लॉर्ड द्वारा कोचिंग दी गई थी। रोहित की गरीबी के कारण उनके कोच उनसे कोई फीस नहीं लेते थे। यह काफ़ी आश्चर्यजनक कि सलामी बल्लेबाज बनने से पहले rohit sharma एक ऑफ स्पिनर गेंदबाज थे, लेकिन कोच दिनेश लॉर्ड ने उनकी बल्लेबाजी की क्षमता को पहचान लिया। rohit sharma को पहली पारी शुरुआत करने की प्रोत्साहित किया। rohit sharma ने हैरिस और George shield school cricket tournament में अच्छा प्रदर्शन किया और सलामी बल्लेबाज के रूप में शतक लगाया था। सो गाइज, आपको बता दूं, rohit sharma की शादी 2015 में रितिका सजदेह से किया था और उनकी एक बेटी भी है। rohit sharma दाएं हाथ के बल्लेबाज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 39 शतकों और 3 दोहरे शतक की मदद से 14,000 से अधिक रन बनाए हैं। और rohit sharma भारतीय क्रिकेटर टीम के उप कप्तान भी थे। rohit sharma दुनिया के पहले और एकमात्र बल्लेबाज हैं जिन्होंने 4 T21 शतक बनाए हैं। और गाइज मैं आपको बता दूं, rohit sharma वनडे में अब तक 3 दोहरे शतक लगाने वाले दुनिया के पहले और एकमात्र बल्लेबाज हैं। और rohit sharma एक दिवसीय प्रारूप में सर्वाधिक व्यक्ति स्कोर 264 रन का रिकॉर्ड बनाया है। तो गाइस, जो ये आप टावर देख रहे हैं आहूजा, इसी 29 फ्लोर में अपनी फैमिली के साथ में rohit sharma रहते हैं। सो गाइज, आज का ब्लॉग हम यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करूंगा यह ब्लॉग अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो गाइज चैनल को यार अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और ऐसी वीडियो के साथ में हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए ओके बाय।